तो दोस्तों आज हम बात करेंगे split phase induction motor क्या होती है, इसकी वर्किंग क्या होती है और इसके applications क्या होते हैं और split phase induction motor का प्रयोग आप कहां-कहां करते हैं और आपके घर में कहां पर प्रयोग होती है, यह सब जानने के लिए वीडियो को पूरा देखते रहिए। मैं rajeev saini और rajeev saini electricals में आपका स्वागत है। इलेक्ट्रिकल की प्रैक्टिकल वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए, जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो के अपडेट सबसे पहले मिल जाए। तो फ्रेंड्स, इस split phase induction motor की वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहता हूँ। क्या आप जानते हैं कि single phase induction motor किस वर्किंग प्रिंसिपल पर कार्य करती है? जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, नहीं तो इस क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएगा, तो वीडियो पूरी देखते रहिए। तो friends, split phase induction motor का मैंने यहाँ पर एक डायग्राम बना रखा है, ठीक है। देखिए यहाँ पर क्या है कि हमने split phase induction motor में दो वाइंडिंग्स का प्रयोग करा जाता है, मेन वाइंडिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग, ठीक है। होता क्या है, जब मेन वाइंडिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग के बीच में एक रोटर लगा होता है और जो मेन मेन वाइंडिंग के साथ में हमारी क्या है एक स्टार्टिंग वाइंडिंग भी होती है। तो स्टार्टिंग वाइंडिंग के सीरीज में एक सेंट्रीफ्यूगल स्विच लगा होता है। सेंट्रीफ्यूगल स्विच का कार्य होता है कि जब हमारी मोटर 80% स्पीड पर आ जाती है, 80% स्पीड पर आने पर सेंट्रीफ्यूगल सप्लाई, सेंट्रीफ्यूगल स्विच जो होता है वह स्टार्टिंग वाइंडिंग को सप्लाई देना बंद कर देता है और जो हमारी मोटर है, जो हमारा रोटर है, वह सिर्फ मेन वाइंडिंग की सप्लाई के कारण उत्पन्न हुए हुए ईएमएफ से ही रोटेट होता रहता है। अब जानते हैं डीपली कि होता इसके अंदर वर्किंग होती कैसे है। देखिए डायग्राम तो कुछ इस तरह से ही आपने देख लिया, ये रोटर है, ये मेन वाइंडिंग, ये स्टार्टिंग वाइंडिंग, ये 220 voltage AC single phase supply, ठीक है। होता क्या है, जब सप्लाई यहाँ से आती है तो हमारी मेन वाइंडिंग और स्टार्टिंग वाइंडिंग में जाती है, वाया स्टार्टिंग वाइंडिंग में किसके द्वारा जाती है, सेंट्रीफ्यूगल स्विच के द्वारा जाती है। जब स्टार्ट होता है तो ये जो होता है ये ओपन नहीं होता, ये क्लोज होता है ताकि सप्लाई यहाँ से यहाँ पे स्टार्टिंग वाइंडिंग तक चली जाए, ठीक है जी। इतना आपको समझ में आ गया कि हमारी दोनों वाइंडिंग्स में सप्लाई आ गई। अब क्या है कि जब सप्लाई आ जाती है दोनों वाइंडिंग्स में तो इन वाइंडिंग्स के चारों ओर क्या होता है, ईएमएफ जनरेट हो जाता है, सही है। दो वाइंडिंग है, इनके चारों ओर ईएमएफ जनरेट हो गया, ठीक है। अब क्या ईएमएफ जनरेट होने से ही हमारा रोटर घूमने लगेगा? नहीं जी, ईएमएफ जो है वह जनरेट तो हो गया, हमारे रोटर को इस तरीके से हिलाने लगेगा, लेकिन अभी चलेगी नहीं। चलती कब है? जब जो ईएमएफ है वह घूमता हुआ ईएमएफ हो, मतलब कि रोटेटिंग ईएमएफ हो। रोटेटिंग ईएमएफ के लिए क्या जरूरी होता है कि हमारी जो दोनों वाइंडिंग है वो 90 डिग्री के फेज डिफरेंस पे हो, ठीक है। तो इसमें जो वाइंडिंग होती है वह 90 डिग्री के फेज डिफरेंस क्रिएट कर देती है। ये वाइंडिंग 90 डिग्री के फेज डिफरेंस क्रिएट होने के कारण जो हमारे रोटर पर एक रोटेटिंग मैग्नेटिक फील्ड लगता है, रोटेटिंग मैग्नेटिक फोर्स लगता है। रोटेटिंग मैग्नेटिक फोर्स लगने के कारण हमारा जो रोटर है वह घूमने लगता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से घूमने लगता है, ठीक है, क्योंकि उस पर घूमता हुआ मैग्नेटिक फील्ड लग रहा है तो हमारा रोटर भी उसके साथ साथ घूमने लगेगा, ठीक है।
तो ये होता है हमारी जो single phase induction motor की वर्किंग होती है। चलिए अब इसके बारे में जानते हैं कुछ मेन पॉइंट्स के बारे में जो आपको पता होना चाहिए। देखिए जो सिंगल फेज क्या बोलते हैं split phase induction motor होती है, इसकी, इसके अंदर जो वाइंडिंग होती है वह बहुत ही ज़्यादा पतले वायर से बनाई जाती है। पतले वायर से बने होने के कारण क्या होता है, उस वाइंडिंग का रेजिस्टेंस और करंट डेंसिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। रेजिस्टेंस करंट डेंसिटी बढ़ेगी तो क्या होगा, उसके अंदर क्या है, हीट प्रोड्यूस हो जाएगी, हीट बढ़ने लगेगी। हीट बढ़ने से क्या होगा, आपकी वाइंडिंग के जलने का खतरा बढ़ जाता है। वाइंडिंग को जलने से बचाने के लिए हम क्या करते हैं, OLR का प्रयोग करते हैं। OLR जिसका फुल फॉर्म होता है ओवरलोड रिले, ठीक है। ओवरलोड रिले का कार्य होता है कि हमारे इसमें जो विशेष रूप से प्रयोग करा जाता है कि जब भी, भी हमारी जो split phase induction motor की जो वाइंडिंग है इसमें पाँच सेकंड से ज़्यादा करंट, एक ज़्यादा करंट जाने लगेगा पाँच सेकंड से ज़्यादा, तो हमारी OLR जो होती है वह वाइंडिंग को सप्लाई देना बंद कर देती है और हमारी जो मोटर होती है वह जलने से बच जाती है, ठीक है। अब जानते हैं इसके Applications के बारे में। देखिए जो इसके Applications है, हमारे घर में जो फ़ैन होता है, सीलिंग फैंस, इनमें इसका प्रयोग करा जाता है। Split phase induction motor का भी प्रयोग करा जाता है। और हमारे जो वॉशिंग मशीन होता है, वॉशिंग मशीन्स में प्रयोग करा जाता है, स्मॉल मशीन टूल्स में प्रयोग करा जाता है, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो को शुरू करने से पहले हमने आपसे एक क्वेश्चन पूछा था कि induction motor जो होती है, split phase induction motor या फिर single phase induction motor किस नियम पर कार्य करती है। तो फ्रेंड्स नाम से ही समझ में आ रहा है कि induction motor कार्य करती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे, ठीक है। चाहे वो सिंगल फेज हो या थ्री फेज हो, दोनों मोटर ही EMF electromagnetic induction के नियम पर कार्य करती है, ठीक है। तो वीडियो में आज के लिए इतना ही था और नेक्स्ट वीडियो में हम जानेंगे कि कैपेसिटर स्टार्ट मोटर क्या होती है। तो हमारे चैनल पर playlist चल रही है, इस playlist का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर देखिए। और हमारी वीडियोस अच्छी लग रही हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए और अगर अच्छी लगे तो शेयर भी कर दीजिए। तो फ्रेंड्स मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ। धन्यवाद, जय हिंद।